Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की तरफ से दो इंपॉर्टेंट खबरें निकल कर आ रही हैं। पहली है वेटिंग लिस्ट को लेकर और दूसरी है परीक्षा तिथि 2022 को लेकर। तो देख सकते हैं कि प्रतीक्षा सूची से भरे जाएंगे तेरह सौ अंठावन पद। पहले यही खबर हम लोग देख लेते हैं। 2021 की भर्ती में खाली रह गए थे पद और tgt के बारह सौ बावन और pgt के एक सौ छह पदों पर तैनाती होनी है। तो गुड न्यूज़ निकल कर आ गई है TGT PGT 2021 वाले छात्रों के लिए जो वेटिंग लिस्ट का इंतज़ार कर रहे थे। प्रदेश के सहायता प्राप्त अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में TGT PGT 2021 के तहत रिक्त रह गए तेरह सौ अंठावन पदों को वेटिंग लिस्ट से भरा जाएगा। चयनित अभ्यर्थियों की ओर से ज्वाइन न किए जाने के कारण ये पद खाली रह गए थे। तो 2021 की जो भर्ती थी TGT PGT की, वो सबसे बड़ी भर्ती थी। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर पिछले साल अक्टूबर के अंत में tgt के बारह हज़ार छः सौ दस और pgt के दो हज़ार पाँच सौ संतानवे पदों पर चयन प्रक्रिया पूरी की थी। इसके बाद विद्यालय आवंटित कर अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी कर दिए गए। नियुक्ति पत्र जारी होने के बाद भी बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों ने ज्वाइन नहीं किया। कई अभ्यर्थियों का चयन अन्य पदों पर हो गया, TGT PGT के उच्च पदों पर हो गया, जिसकी वजह से उन्होंने यहाँ पर ज्वाइन नहीं किया और कुछ के अन्य भी कारण हो सकते हैं और इसी वजह से ये पद खाली रह गए। और नियम यह है कि वेटिंग लिस्ट में कुल पदों की संख्या के मुकाबले 25% की वेटिंग लिस्ट जारी की जाती है। अब tgt के बारह सौ बावन और pgt के एक सौ छह पदों पर वेटिंग लिस्ट से भर्ती की जानी है। उप शिक्षा निदेशक माध्यमिक तीन रामचेत ने रिक्त पदों की लिस्ट जारी कर दी है और वेटिंग लिस्ट के अभ्यर्थियों को रिक्त पदों पर नियुक्ति दिए जाने की मांग को लेकर अभ्यर्थी लगातार आंदोलन भी कर रहे थे। अभ्यर्थियों ने कई बार चयन बोर्ड में ज्ञापन भी दिया। इससे पहले TGT PGT 2016 के तहत tgt के आठ सौ निन्यानवे पदों पर वेटिंग लिस्ट से भरने की प्रक्रिया शुरू की गई थी और इन अभ्यर्थियों को अप्रैल 2023 तक नियुक्ति दी जानी है। और 2021 वाले छात्रों के लिए भी गुड न्यूज़ आ गई है कि अब इनकी भी ज्वाइनिंग होगी जो वेटिंग लिस्ट की वजह से रुके हुए थे। सूची जारी हो गई है और जल्द ही ये प्रक्रिया शुरू की जाएगी। और अब बात करते हैं आज की दूसरी खबर की जो संबंधित है TGT PGT 2022 परीक्षा तिथि से। देख सकते हैं छात्रों ने एक बार फिर से बड़ा ऐलान किया है। TGT PGT की तैयारी कर रहे प्रतियोगियों भाई बहनों से यह अपील करता हूं कि 15 दिसंबर तक यदि चयन बोर्ड का गठन नहीं होता है और परीक्षा तारीखों का ऐलान नहीं होता है और यदि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का पोर्टल नहीं खोला गया अधियाचन के लिए, तो अब ना आदरणीय अध्यक्ष जी से और ना डिप्टी सचिव जी से वार्ता होगी। अब केवल आर पार की लड़ाई होगी। इसलिए सभी उत्तर प्रदेश के प्रतियोगी भाइयों बहनों से विशेष अपील है कि बहुत ही जल्द प्रतिनिधिमंडल के द्वारा एक बड़े आंदोलन का आगाज माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड पर किया जाएगा और तब तक नहीं हटेंगे जब तक 2022 के विज्ञापन में पदों की संख्या को न बढ़ाया जाए और चयन बोर्ड का गठन नहीं होगा।
तथा 2022 की परीक्षा तिथि का ऐलान नहीं हो जाता है तब तक छात्र लगातार अनवरत धरना प्रदर्शन करते रहेंगे। अब आर पार की लड़ाई के लिए एकजुट होना ज़रूरी है और इसमें सबसे ज़रूरी ये है कि सभी जो प्रतियोगी छात्र संगठन हैं वो एक साथ आएँ, अलग-अलग रहकर गुटबाजी करके कुछ भी नहीं होने वाला है। सबको एक साथ आने की ज़रूरत है, मजबूती के साथ अपनी मांग को शासन के सामने रखने की ज़रूरत है कि आप सदस्यों की नियुक्ति करिए, चयन बोर्ड का गठन करिए और फिर परीक्षा हमारी हो सके। तो ये देख सकते हैं शीतला प्रसाद ओझा ने ऐलान किया है। तो ये रही आज की वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.